So finally CSAS Phase 2 की शुरुआत हो चुकी है तुम लोगों ने पोर्टल पे लोगिन करके देखा होगा तो CSAS Phase 2 का पहला स्टेप है सब्जेक्ट मैपिंग अभी सब्जेक्ट मैपिंग होता क्या है तुम लोगों को CVT वाले सब्जेक्ट तुम लोगों की हर एक सवाल का जवाब आज मैं इस वीडियो में देना की कोशिश करूँ काफी चोटी वीडियो है लेकिन इंपोर्टेंट है चाहे 2X में सुन लेना बट इस वीडियो को बिलकुल भी स्क्रिप मत करना चोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बैल इकन को प्रेस कर देना ऐसे फॉर्दर अपडेट्स CSAS फेस्टू से लेटिट मैं टाइम टू टाइम चैनल पे शेर करते रहता हूँ तुम लोगों को शायद याद होगा डैल इनिवरस्टी ने ये बात पहले ही क्लियर करी थी तुम लोग उसी सब्जेक्ट का सी वीटी एक्जाम दोगे जो तुम लोगों ने क्लास 12 में बढ़ा है अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है जो तुमने सी वीटी में तो दे दिया लेकिन क्लास 12 में नहीं था तो वो सी वीटी सब्जेक्ट कंसिडर नहीं होगा लेकिन अब कंफॉर्म कैसे होगा कि तुम लोगों ने जो सी वीटी सब्जेक्ट दिये थे वो क्लास 12 वाले है ये नहीं यह confirmation Delhi University तुम लोगों से मांगता है subject mapping के जरिए, जब तुम login करोगे तो तुम लोगों को तुमारे class 12 के marks पूरे portal पे show होंगे और उसके नीचे CVT वाले subject लिखे होंगे, तुम से पूछा जाएगा जो यह CVT वाले subject तुम देखे आयो, उस नाम का subject तुमारे class 12 में कौन सा था, और English subject को जो तुमने CVT में दिया है, उसको match करना है English score से, ऐसे ही जो भी तुम लोगों ने CVT subject जैसे की accounts दिया है, तो accounts को तुमारे class 12 में जो account 10C subject था, उससे match करना पड़ेगा, ऐसे ही different board में जो तुम लोगों ने subject CVT में दिया है, वही same नाम का subject जो तुमारे class 12 में था, उ तुमने CVT में भी दिया था, तो map करने का option वहाँ पर आएगा, बट अगर वो additional subject तुमारे CVT में भी नहीं था, तो subject mapping का उससे कुछ लेना देना है ही नहीं, क्योंकि subject mapping ये कहती है, जो तुमने subject CVT में दिया है, उनको उस नाम के subject को match कर दो, जो तुम लोगों ने अपनी class 12 में दिया है, बस general test को इससे exclude करते हैं, क्योंकि general test class 12 में किसी के बास नहीं था, तो Delhi University भी इस बात जानती है, तो general test नाम को subject जो तुमने CVT में दिया है, उसके लिए subject mapping नहीं है, ठीक है? कुछ most important terms and conditions जो subject mapping से related portal पे भी mention है, सही तरीके से match करना, जो तुमारे CVT के subject थे, उनको class 12 के subject से, कुछ भी अगर गल्ती करी, तो सवार ही अपने समान की खुद जिवदार है, और हाँ, जिस तरीके से subject तुमारे class 12 की mark shape में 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 थे, और ही practical के marks, combine करके जो लिख्यों है, उसी तरीके से तुमको अपने portal पे भी डाल ले, कोई भी गलती वहाँ पे मत करना, that's it, subject mapping, I hope अब समझ आ गया होगा, अगर कोई और doubt है subject mapping से related मेरे को comment section में जरूर बताना, मैं वहाँ पर reply करने की पूरी-पूरी कोशिच करूँगा, और हाँ, एक बार जरूर comment section तुम भी प्रोब्लम हो रही थी, या फिर समझ ही नहीं आ ला था, बाकी मैंने major doubts तो इस वीडियो में clear करी देगे, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करकी bell icon को press कर दे न, और हाँ, एक बार description box भी check कर ले न, अगर तुम commerce background से हो, तो तुमारी काफ हो जादा है, वहाँ से भी हो जागी इस जितन कुमार साइनिंग हो, फिर मिलने किसी अगली वीडियो में किसे रहे, तो भी के साथ तब तक के लिए, बाबाए!